तो दोस्तो Redmi Note 8 Pro तो 16th of October को लूंच होने वाला है पर दोस्तो Redmi Note 8 and MIUI 11 के बारे में कुछ भी officially confirmed नहीं किया गया है MI India की तरफ से और ना ही Manu Kumar Jain जी की तरफ से पर दोस्तो Manu Kumar Jain जी ने एक और tweet डाली है जिसमें उन्होंने बताया है कि वो एक big surprise जो है वो जल्दी ही reveal करने वाले है तो दोस्तो आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि Redmi Note 8 and MIUI 11 इंडिया में कब release होंगे और आपको सारी जानकारी देने वाले है तो अगर आप interested हैं तो वीडियो के साथ जुड़े देगा हम आपको सारी information देने वाले हैं अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो दोस्तो वीडियो को एक like देकर चैनल को subscribe ज़रूर कीजेगा तो दोस्तो पहले में आपको Redmi Note 8 के बारे में थोड़ी सी information दे देता हूँ और pricing के बारे में यहाँ पर आपको 6.3 इंच की एक full HD plus की screen देखने को मिलती है जो आती है drop notch के साथ और इसमें आपको fingerprint sensor पीछे की तरफ और 4 cameras पीछे की तरफ ही देखने को मिलते है primary sensor है 48 MP, second camera 8 MP, वो है wide angle camera, third camera दोस्तो होने वाला है 2 MP micro lens and 4 camera 2 MP, वो है depth sensing camera तो आपको यहाँ पर 13 MP का selfie camera देखने को मिलेगा इसमें आपको headphone jack के साथ type C port and 4000 mAh की battery देखने को मिलेगी और type C port के साथ 18 watt की fast charging भी मिलेगी तो बात करें यहाँ पर processor की तो आपको यहाँ पर snapdragon का 665 का processor देखने को मिलेगा तो दोस्तो अगर हम यहाँ पर बात करें pricing की तो दोस्तो इस device की जो price होने वाली है वो होने वाली है 10,000 रुपे के करीब 11,000 से उपर नहीं होगी 10 से 11,000 रुपे के बीच में ही होने वाली है तो बात करें दोस्तो यहाँ पर M.I.O. 11 and Redmi Note 8 के release date के बारे में दोस्तो शोमी की तरफ से तो कोई भी official information नहीं आई है पर दोस्तो यहाँ पर जो news, rumors and leaked information है उसके हिसाब से 16th of October को ही Redmi Note 8 and M.I.O. 11 अनाउंस किया जाएगा तो दोस्तो यह सारी information थी यहाँ पर Redmi Note 8 and M.I.O. 11 के बारे में